नमस्कार आज हम FDP प्रोग्राम के तैट एक वीडियो बना रहे हैं जिसमें हम राजस्तान के भौतिक प्रदेश का दिन करेंगे राजस्तान को मुक्षे रुप से चार भौतिक प्रदेशों में विवाजित किया गया है प्रदेश पूर्वी मैदानी प्रदेश दक्षन पूर्वी पठारी भाग तो यह चार भाग मुक्षे रूप से राजस्तान के भौतिक स्वरूप के अधार पर बाटे गए हैं इन चार भागों में सबसे जो विस्तार वाला भौ भाग है वो है पच्षिमी रेतिला मैदान या पच्षिम मरुस्ति प्रदेश यह मुख्य रूप से राजस्तान में एक लाग पिचितर हजार वर्ग किलोमेटर में फैलावा है जिसकी लंबाई उत्तर पच्षिम से दक्षिन पूरू की और लगवग 640 किलोमेटर लंबा पच्षिम से पूरू की और लगवग 300 किलोमेटर चोड़ाई भाग में हैं इस भाग में जो राजनेतिक रूप से यह देखा जाए तो इसमें मुख्य रूप से गंगानगर, हनुमानगर, बीकाने, चुरू, नागोर, जोतपूर, जसलमेर, बाड़मेर, पाली, सिरोही, जालो, सीकरव, जुंजुनुजले आते हैं अध्यन की दरश्टी से इसको भी कई उप कईयों में बांटा जा सकता है, रेतिला सुष्क मेदान, अर्द सुष्क मेदान, अब रेतिले सुष्क मेदान को भी दो भागों में बांट सकते हैं, मरुस्तली यह वाला है, मरुस्तली भाग, दूसरा है बालुका, मुक्त प्र दूमनी सिन लोनी सिंस खहा वरेजन नागोर नागोरिया प्लैंट्स ़िए ठाप इसके अलावा दूसरा। प्रमुक्द प्रदेश हैं जो है ऑरावली प्रवत्य प्रदेश आ सी अरावली प्रवत्य प्रदेश राजस्थान में मुख्य रूप से शिरोई से आरंध होकर ये दक्षन पच्छी में शिरोई से आरंध होकर दिल्ली तक फैला हुआ है खेतरी तक रास्तान में उसके बाद दिल्ली में है खेतरी तक ये भाग संकलाबद है इसके बाद में ये भाग तूटी तूटी पहाडियों की रूप में फैला हुआ है इस अरावली की लंबाई 692 किलो मेटर है जबकि ये राजस्थान में 550 किलो मेटर में फैली हुई है अब इस भाग को भी अद्दिन की दृष्टी से उत्री पूर्वी पहाड़ी प्रदेश मद्यारावली मेदान और तीसरा अपन मेवाड पठा पहाड़िया या भोराट पठार ये भोराट वाल अप्लेटिव भोराट पठार और लास्ट में आपकी आबू ब्लॉक ये आबू परवत यहीं पर इस परवत की सबसे उंची चोटी गुरू शिकर है जिसके उंचा है 1722 मिटर अब तीसरा भाग है पूर्वी मेदानी प्रदेश अब पूर्वी मेदानी प्रदेश को भी अपना द्यन की दृष्टी से तीन भागों में बाढ़ सकते हैं मुख्य रूप से चंबल बेशिन ये चंबल बेशिन है केवला भाग बनास ये बनास है और तीसरा है मद्य माही बेशिन मिडल माही प्ले ये भाग मुख्य रूप से राजस्तान के 23.3 प्रतिशत भूबाग पर फैला हुआ है इसके अलावा सबसे अंतिम जो भूतिक प्रदेश हैं जिसका नाम है दक्षनी पूर्वी पठारी प्रदेश या जिसको हडोती पठार भी का जाता है ये रास्तान के कुल भूबाग के 9.6 प्रतिशत पर फैला हुआ है ये वला अब इसको भी मुख्य रूप से कुछ लग कोई कई हों बाठ सकते हैं शिविंद्यन का गार भूमी और दक्षन लावा पठा धन्यवाद